नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर महीने की तरह धनु राशि वालों के लिए ये अप्रैल का महीना कैसा रहने वाला है, क्या-क्या सावधानियां हमें रखनी चाहिए, क्या-क्या सम विषम समय हमें देखने पड़ेंगे और क्या-क्या उपाय हमें करना चाहिए। तो धनु राशि वालों के पंचम स्थान में बृहस्पति है। सबसे पहली बात यह है, अगर आप वयस्क हैं, शादीशुदा हैं तो संतान की प्राप्ति का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। अगर विद्यार्थी हैं तो पढ़ाई में अच्छी प्रगति आप कर सकते हैं और इंटरव्यू वाले हैं उनका इंटरव्यू सफल हो सकता है। बृहस्पति यहाँ से बैठ कर के लाभ के स्रोत भी बनाएंगे, मन को भी जो है संतुलित रखेंगे और धन के रास्ते आपके जो है पूरी तरह से ये खोलेंगे, भाग्य की वृद्धि करें। शनि आपके तीसरे स्थान में है और तीसरे स्थान का शनि अपनी राशि में बैठा हुआ है, कहीं ना कहीं विजय प्राप्त करवाएगा, अपने वर्चस्व को बढ़ाएगा, अपना यश और प्रतिष्ठा को बढ़ाएगा और कोई नए मित्र इस समय पर आपको प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन ये शनि यहाँ से बैठ कर के तृतीय दृष्टि पंचम स्थान में देख रहा है, विद्यार्थियों को ये आलस्य में डुबो देगा, इसलिए अपनी तत्परता के साथ अपनी मेहनत करते रहें, अन्यथा सफलता जो है वो संदिग्ध हो जाएगी। शनि के बाद राहु आपके चतुर्थ स्थान में है। माता का स्वास्थ्य आपका डगमगा सकता है, कुछ मन में अकारण चिंताएं आपकी हो सकती हैं, प्रॉपर्टी संबंधी कोई विवाद आपके रह सकते हैं, तो उन सबको समझदारी से आपको निपटाना चाहिए। राजकीय कार्य भी आपके कहीं अटक सकते हैं, उनमें भी कुछ उतार चढ़ाव हो सकता है। आपका कोई व्यापार है उसमें भी कोई उतार चढ़ाव हो सकता है। राहु की शांति, राहु का दान और हनुमान जी की उपासना आपको करनी चाहिए। अब मैं आपको दैनिक राशिफल देने का जो है प्रयास करता हूं। 1 और 2 तारीख, 3, 4, 5, 6, ये 6 दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम और अच्छा फल देने वाले। इसके अंदर आप आगे बढ़ेंगे, नया कोई योजना आपकी साकार होगी, उसमें सफलता मिलेगी, घर के अंदर अच्छे यश प्रतिष्ठा के जो है कारण बनेंगे और आपके धन की वृद्धि होगी, कुटुंब की वृद्धि होगी, भाई और मित्रों का सहयोग आपको प्राप्त होगा, कोई नए मित्र भी आपको बन सकते हैं। 7 और 8 तारीख, इसमें आपको थोड़ी सी चिंताएं रह सकती हैं, उन चिंताओं को आप जो है मौन रह करके, शांत रह करके आप उनको पार कीजिएगा, चिंताएं समाप्त हो जाएंगी। 9-10 तारीख आपके लिए बहुत श्रेष्ठ है। इसके अंदर पढ़ने वालों को, इंटरव्यू वालों को बहुत अच्छा परिणाम इस समय पर प्राप्त होगा। 11, 12, 13 तारीख आपके लिए ठीक नहीं है। इस समय पर आपके साथ किसी का कोई विवाद हो सकता है, तो अपना वाणी के द्वारा, अपने व्यवहार के द्वारा जो भी कुछ हो तो उसको कंट्रोल में आपको रखना होगा। 14-15 तारीख आपके लिए बहुत श्रेष्ठ है। इसके अंदर आप कोई भी हैं, किसी भी कार्य को करते हैं, उन्हीं सभी के लिए ये जो है दिन बढ़िया है। लेकिन 16-17 तारीख में आपका स्वास्थ्य डगमगा सकता है।
इसके बाद 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ये जो तारीखें हैं, आठ दिन हैं, ये पूरे महीने के अंदर आपको सबसे अच्छा जो है परिणाम ये देने वाले हैं। कई रुके हुए कार्य आपके पूरे हो सकते हैं, नए कार्यों की संभावनाएं हैं, नई योजनाएं आपकी बनेंगी, क्रियान्वित होंगी और लाभान्वित होंगी। आपके रास्ते खुले रहेंगे, लाभ के रास्ते खुले रहेंगे। 26-27 तारीख को किसी के साथ में देन लेन ना करें, कहीं इन्वेस्टमेंट ना करें, वरना नुकसान हो सकता है। और 28, 29, 30 तारीख आपके लिए बहुत ही सुंदर और सुखद, प्रसन्नतापूर्वक जो है गुजरने वाला समय है, इसका आप लाभ लीजिएगा। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके जो भी आपकी समस्या है उसका समाधान आप पा सकते हैं। नमस्कार।